गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि NEET या JEE exam ki taiyari kaise karen. साथ ही Hindi MEDIUM के बच्चे जो NEET या JEE exam ki taiyari करना चाहते हैं उनके विषय में चर्चा करेंगे। साथ ही बच्चों के माता-पिता को कुछ सलाह देंगे जो उनके लिए बहुत ज़रूरी है। बच्चों, मेरा नाम Dr Vibha Chaudhary है। इस वीडियो में हम उन बच्चों पे टारगेट करेंगे जो क्लास नाइन्थ में है, टेंथ में है, इलेवेंथ में है, ट्वेल्थ में है और आगे चलकर NEET की तैयारी करना चाहते हैं। बच्चों, यदि आपका सपना डॉक्टर बनने का है या इंजीनियर बनने का है तो आपको अभी से NEET या JEE की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि बच्चों ये NEET या JEE का जो एग्ज़ाम है वो ईयर वाइज ईयर डिफिकल्ट होता जा रहा है। यदि आपको किसी भी गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेना है तो आपको NEET के लिए 600 प्लस मार्क्स लाने होंगे। 600 प्लस मार्क्स के लिए बच्चों आपका हर सब्जेक्ट पे कमांड होना बहुत ज़रूरी है। तो बच्चों आप अभी से NCERT books को बहुत अच्छे से फॉलो करो। अगर आप ऐसा करोगे तो आपको जो डॉक्टर या इंजीनियर बनने का सपना है वो बहुत आसानी से पूरा होगा। अब हम उन बच्चों की बात करेंगे जो क्लास नाइन्थ में हैं और टेंथ में हैं, जिनके माता-पिता ने उन्हें NEET या JEE का फाउंडेशन बैच दिला दिया है, तो वो बच्चे उसी कोचिंग के हॉस्टल में रहते हैं। वो कभी स्कूल नहीं जाते हैं, वो केवल एग्ज़ाम देने के लिए ही स्कूल जा, जाते हैं। तो मेरा मानना ये है कि ऐसे बच्चों का मानसिक डेवलपमेंट अच्छे से नहीं हो पाता है, क्योंकि आपका बच्चा एक मशीन तो है नहीं कि उसको अभी से एक ट्रैक पे डाल दिया है और वो उसी ट्रैक पे चलता जाए। तो एज ए डॉक्टर मेरा मानना यह है कि जो बच्चे क्लास नाइन्थ में हैं या टेंथ में हैं वो डेली क्लास अटेंड करें। बस उनको NCERT books बहुत अच्छे से पढ़ना है, क्लास में जो भी एक्टिविटी है उसको करनी है। जब आपका बच्चा स्कूल जाएगा, दोस्तों के बीच रहेगा, सारी एक्टिविटी करेगा और डिफरेंट सब्जेक्ट को पढ़ेगा तो उसका मानसिक डेवलपमेंट बहुत अच्छे से होगा, क्योंकि क्लास नाइन्थ और टेंथ के बाद ही बच्चे को ये पता चल पाता है कि उसका किस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट बहुत अच्छा है। यदि आप बच्चे को उसके बिना इंटरेस्ट के सब्जेक्ट दिला देते हो तो उसका सपना कभी पूरा नहीं होगा, और यदि बच्चा अपने इंटरेस्ट का सब्जेक्ट लेता है तो उसका जो भी सपना हो, चाहे वो आईएएस हो, चाहे वो पीसीएस हो, चाहे वो NEET हो, वो JEE हो, वो उसको जरूर पूरा होता हुआ दिखेगा। अब हम उन बच्चों की बात करेंगे जो क्लास नाइन्थ में है, टेंथ में है, आगे चलकर NEET की तैयारी करना चाहते हैं। तो ऐसे बच्चों के लिए मैं ये कहना चाहूंगी कि आपकी जो साइंस की एनसीईआरटी है उसको बहुत अच्छे से आप पढ़ें, उसमें जो भी डाउट हो उसके उसको अपने टीचर से क्लियर करें। टीचर्स के समझाने के बाद भी यदि वो चीज़ आपको नहीं समझ में आती है तो इसका एक कारण ये हो सकता है कि आपकी जो क्लास सिक्स है, सेवन्थ है, एट्थ है, उसकी एनसीईआरटी साइंस की अच्छे से तैयार नहीं है। तो इसके लिए बच्चों आपको क्लास सिक्स, सेवन्थ, एट्थ की एनसीईआरटी अच्छे से तैयार करनी होगी। यदि आप क्लास सिक्स की एनसीईआरटी पढ़ते हैं, उसमें कोई डाउट्स आता है तो उसको अपने टीचर से अच्छे से पूछें। उसमें कोई भी आपको हिचक या शर्म नहीं होनी चाहिए कि आप क्लास नाइन्थ में हैं और आपको क्लास सिक्स की चीज़ें समझ में नहीं आ रही हैं। यदि आप ऐसा करते हैं और तीनों क्लास की साइंस की एनसीईआरटी अच्छे से तैयार कर लेते हैं, फिर आप क्लास नाइन्थ की एनसीईआरटी साइंस की पढ़ेंगे तो आपको काफ़ी इंटरेस्ट आएगा और आप हर थ्योरी और कॉन्सेप्ट को अच्छे से अप्लाई करेंगे। इससे आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर होगा और आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा और आपको आपका सपना पूरा होता हुआ दिखेगा। अब हम उन बच्चों की बात करेंगे जो Hindi MEDIUM से हैं और आगे चलकर NEET या JEE की तैयारी करना चाहते हैं। यदि एक Hindi MEDIUM का बच्चा किसी भी कोचिंग में, चाहे NEET की चाहे JEE की कोचिंग में जाके अगर एडमिशन लेता है तो उसको इंग्लिश फेस करने में बहुत प्रॉब्लम आती है। इंग्लिश का मतलब ये नहीं है कि आपको इंग्लिश बोलनी आनी चाहिए, बल्कि साइंस में जो इंग्लिश की टर्मिनोलॉजी है वो आपको समझ में आनी चाहिए। एक यूपी बोर्ड का बच्चा साइंस की टर्मिनोलॉजी जो इंग्लिश में दी हुई है उसको नहीं जानता है और जब वो NEET या JEE की कोचिंग में जाता है तो उसको वही दिक्कत फील होने लगती है, क्योंकि जो NEET या JEE की कोचिंग है वहाँ पढ़ाया तो हिंदी में जाता है, लेकिन जो टर्मिनोलॉजी है वो सब इंग्लिश में लिखाए जाते हैं और इंग्लिश में ही नोट्स बनवाए जाते हैं। तो इस तरीके से जो यूपी बोर्ड का बच्चा है वो कितना भी अच्छा हो पढ़ने में, वहां पे जाके डीमोटिलाइज हो जाता है, क्योंकि उसको साइंस से रिलेटेड जो भी टर्मिनोलॉजी है इंग्लिश की वो उसको नहीं आ रही होती है। अब इस प्रॉब्लम को दूर करने का सबसे सरल तरीका यह है कि जो Hindi MEDIUM का बच्चा है वो अपनी NCERT BOOKS को अच्छे से फोकस करे।
और एनसीईआरटी चैप्टर के एंड में जो इम्पोर्टेंट शब्द दिए हुए हैं, उनकी इंग्लिश मीनिंग NCERT books के एंड में दी हुई है, उसको डेली बच्चा प्रैक्टिस करे, अच्छे से तैयार करे। जब आप ऐसा कर लेते हो, हर क्लास के एनसीईआरटी की इंग्लिश मीनिंग आप अच्छे से तैयार कर लेते हो, उसके बाद आप किसी कोचिंग में जाते हो या सेल्फ स्टडी करते हो तो वहां पे ना तो आपका कॉन्फिडेंस लूज होगा, ना आप वहां पे डिमोटिलाइज होंगे और आप अपने एग्जाम में बहुत अच्छा करेंगे। अब हम बात करेंगे इलेवेंथ ट्वेल्थ के बच्चों की। तो ऐसे बच्चों के लिए मेरा सलाह यह है कि एनसीईआरटी जो फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायो है, उसके एग्जाम्पल्स को अच्छे से सॉल्व करें और उसमें जो भी डाउट्स आते हैं उनको अपने टीचर्स से अच्छे से क्लियर करें। यदि टीचर्स के क्लियर करने के बाद भी वो कॉन्सेप्ट आपको क्लियर नहीं होता है तो इसके लिए आपको क्लास नाइन्थ और टेंथ की एनसीईआरटी अच्छे से पढ़नी होगी। यदि क्लास नाइन्थ और टेंथ की एनसीईआरटी पढ़ने के बाद भी आपको कमांड नहीं आता है तो इसके लिए आपको क्लास सिक्स, सेवन्थ और एट्थ की एनसीईआरटी अच्छे से करनी होगी। जब आप हर क्लास की एनसीईआरटी कर ले जाएंगे तो आपका कॉन्सेप्ट बहुत क्लियर हो जाएगा, आपको अपने साइंस सब्जेक्ट पे बहुत कमांड आ जाएगा, आप हर थ्योरम को अच्छे से क्वेश्चन पे अप्लाई कर सकेंगे और वो क्वेश्चन जब इजली सॉल्व होगा तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत बढ़ेगा और आपको लगेगा कि आप अपने मंजिल के बहुत करीब जा रहे हैं। बच्चों, अब इस तैयारी में हम आपकी किस तरीके से मदद कर सकते हैं, तो इसके लिए हम क्लास नाइन्थ साइंस की एनसीईआरटी की क्लासेस लेकर आ रहे हैं, जिसमें हम आपको क्लास नाइन्थ के हर चैप्टर को बहुत अच्छे से क्लियर कराएंगे। चैप्टर की थ्योरी पहले अच्छे से बताएंगे, फिर चैप्टर के एंड में जितने इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं उसको सॉल्व कराएंगे। इसके बाद आपकी एक डाउट क्लासेस लेंगे, जिसमें आपको जो भी डाउट हो आप उसको अच्छे से पूछ सकते हैं। यदि आपका कोई क्वेश्चन रह जाता है जो आपको लगता है कि आपको पूछना चाहिए तो आप उसको कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए। तब तक के लिए विदा लेते हैं। धन्यवाद बच्चों।